नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे महाराष्ट्र में हुई हिंदी सेट की परीक्षा के बारे में और इसका जो दूसरा पेपर है देखिए वो हम डिस्कस करेंगे। इसमें हम पहले के जो 50 प्रश्न हैं उनको देखेंगे और दूसरे वाले पार्ट में हम आखिर के जो 50 प्रश्न हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर के शुरुआत करते हैं लेक्चर की और देखते हैं कि किस तरीके का प्रश्न पूछा गया था। पहला प्रश्न यहाँ पर देखिए, ये कहते हैं कि निम्नलिखित कहानियों का संगत वर्ग कौन सा है। तो देखिए कहानियों की जो विधाएं यहाँ पर पूछी गई थी कि विधा से रिलेटेड कि आपको पता होना चाहिए था कि किन किन की विधा जो है कहानी है। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी, राही, आकाशदीप, अपना अपना भाग्य और चीप की दावत। ये क्या है, ये आपकी कहानियाँ हैं। प्रश्न संख्या 2 है देखिए, निम्नलिखित उपन्यासों का संगत वर्ग कौन सा है। तो दूसरे प्रश्न में इन्होंने क्या पूछा है कि उपन्यास पूछे हैं, तो उपन्यासों का जो संगत वर्ग है देखिए ये भी आपका विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। कंकाल, गोदान, मैलांचल और तमस, ये सब के सब क्या हैं, ये उपन्यास हैं। प्रश्न संख्या 3 है देखिए, निम्नलिखित कहानियों का संगत वर्ग है। तो कहानियां यहाँ पर पूछी हैं देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर ए, परिंदे, कोसी का घटवार, कानों में कंगना और राही। तो इन सब की विधा क्या है, कहानी है। प्रश्न संख्या 4 है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के मौलिक नाटकों का संगत वर्ग पूछा है कि मौलिक जो इनके नाटक हैं वो हैं कौन-कौन से हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर बी, विशस्य विषमौषधम, नीलदेवी, सती प्रताप और चंद्रावली। तो ये सब के सब इनके मौलिक नाटक हैं। हल और इसके अलावा जो अन्य विकल्प दिए हैं देखिए उनमें कहीं ना कहीं इनके अनुदित नाटकों को भी रखा गया है। तो इस हिसाब से इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी। प्रश्न संख्या 5 है देखिए, निम्नलिखित में से सात्विक भाव का संगत वर्ग क्या है। तो देखिए सात्विक भाव का जो संगत वर्ग है रोमांच, वैवर्ण्य, स्वेद और वैपथु। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, द्विवेदी युग के निबंधकारों का कौन सा वर्ग संगत है। तो द्विवेदी युगीन जो निबंधकार हैं देखिए ये हैं आपका चंद्रधर शर्मा गुलेरी, श्याम सुंदर दास, सरदार पूर्ण सिंह और गणेश शंकर विद्यार्थी। तो ये सब के सब क्या हैं, ये हैं आपके द्विवेदी युगीन निबंधकार। अगला प्रश्न है देखिए, डॉक्टर शिवदान सिंह चौहान की रचनाओं का संगत वर्ग क्या है। तो शिवदान सिंह चौहान की जो कृतियां हैं वो पूछी गई थी कि कौन-कौन से इसमें है। तो सबसे पहले देखिए साहित्य की परख है, प्रगतिवाद है, आलोचना के मान और साहित्य अनुशीलन, ये सब की सब रचनाएं किसकी हैं, ये हैं शिवदान सिंह चौहान की और शिवदान सिंह चौहान है मार्क्सवादी आलोचक। प्रश्न संख्या 8 है देखिए, स्त्री आत्मकथाओं का संगत वर्ग क्या है। तो स्त्री आत्मकथाएं जो हैं देखिए ये है आपका सबसे पहले एक कहानी यह भी, पिंजरे की मैना, कस्तूरी कुंडल बसे और अन्य से अनन्या। तो ये सब के सब क्या हैं, स्त्री आत्मकथाएं हैं। प्रश्न संख्या 9 है देखिए, काव्यशास्त्रीय ग्रंथों का संगत वर्ग, जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र थी उनका ग्रंथों का जो संगत वर्ग पूछा गया था। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था बी विकल्प नंबर, रिपब्लिक, पोइटिक्स, एस्थेटिक और सेक्रेड वुड।
अगला प्रश्न है देखिए, भारतीय काव्यशास्त्री आचार्यों का संगत वर्ग क्या है? तो एग्जैक्ट उत्तर होगा देखिए भरत, आनंदवर्धन, विश्वनाथ और जगन्नाथ। प्रश्न संख्या ग्यारह है देखिए, निम्नलिखित प्रेमाख्यान काव्यों का कालक्रम अनुसार सही क्रम क्या है? तो इसका जो सही क्रम है वो है आपका विकल्प नंबर ए, हंसावली, चंदायन, पद्मावती कथा और सत्यवती कथा। तो यहाँ पर हंसावली सबसे पहले है देखिए, उसके बाद चंदायन तेरह सौ के आसपास, तेरह सौ उन्यासी, और पद्मावत कथा। अगर ये पद्मावत होता तो शायद पंद्रह सौ चालीस आना था, लेकिन सत्यवती कथा ये क्या है, ये इससे पहले थी। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर क्या होना चाहिए था, विकल्प नंबर ए ही सही होगा। प्रश्न संख्या बारह है देखिए, निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर कंठ से लेकर मुख विवर में उच्चरित व्यंजन ध्वनियों का सही क्रम क्या है? तो देखिए गले से लेकर के आपके ओष्ठ तक को किस तरीके से आप बोलते हैं, तो ये है विकल्प नंबर ए, कंठ, तालव्य, वत्स्य, दंत्य और ओष्ठ्य। तो नीचे से ऊपर की ओर, क्लियर है, तो ए इसका सही उत्तर था। अगला प्रश्न है देखिए, रामचंद्र शुक्ल के अनुसार भक्तिकाल की फुटकल रचनाओं का सही क्रम कौन सा है? तो देखिए फुटकल रचनाओं के अंतर्गत किन किन को इन्होंने रखा है ये भी कई बार पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर इनकी जो रचनाएं हैं उनको उन्होंने कालक्रम अनुसार पूछा है शुक्ल के अनुसार। तो सबसे पहले हित तरंगिणी आएगा इसमें। देखिए हित तरंगिणी का जो समय आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने माना है ये पंद्रह सौ इकतालीस, जबकि सुदाम सुदामा चरित जो है देखिए इसका जो वर्ष है वो पंद्रह सौ पैंतालीस, और हनुमान नाटक जो है वो है आपका, इसमें आएगा आपका हनुमान नाटक में सोलह सौ के आसपास, और माधवानल काम कंदला ये है आपका पंद्रह सौ तिरासी संवत में। तो सबसे आखिर में यही आएगा, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि जो हनुमान नाटक है देखिए ये कब है, ये सोलह सौ तेईस में है। ठीक है, मतलब सोलह सौ तेईस विक्रमी में, तो इस हिसाब से ये पहले आ जाएगा। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या चौदह, जीवन काल की दृष्टि से निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है? तो जीवन काल की दृष्टि से पूछा है देखिए यहाँ पर सबसे पहले सूरदास चौदह सौ अठहत्तर में आ जाने थे, उसके बाद केशवदास पंद्रह सौ पचपन में, जगन्नाथ दास रत्नाकर उसके बाद, और सोहनलाल द्विवेदी सबसे लास्ट में उन्नीस सौ इकतालीस। ठीक है, आगे है देखिए प्रश्न संख्या पंद्रह, प्रकाशन आरंभ वर्ष के आधार पर पत्रिकाओं का सही क्रम क्या है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर बी या सी में से एक होना चाहिए, क्योंकि जो माधुरी है वो उन्नीस सौ बाईस में है। देखिए मनोरमा का एग्जैक्ट समय मालूम नहीं है। उसके अलावा जो सुधा है देखिए सुधा का जो प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ उनतीस है और कल्याणी उन्नीस सौ तो मतलब सबसे पहले माधुरी 1922, कल्याण है आपका 1925 और सुधा उन्नीस सौ उनतीस, लेकिन मनोरमा यहाँ पर एग्जैक्ट नहीं है, तो इन दो में से एक सही होगा। क्लियर है। अगला है देखिए, जन्म के आधार पर कवियों का सही क्रम क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर बी। सबसे पहले रहीम आ जाएंगे, फिर बिहारी लाल, फिर मतीराम और आखिर में घनानंद। ठीक है, तो ये इनका सही क्रम होगा। अगला प्रश्न है देखिए, सुमित्रा नंदन पंत की काव्य रचनाओं का कालक्रम अनुसार सही क्रम क्या है? तो देखिए सुमित्रा नंदन पंत की जो रचनाओं का क्रम है वो है आपका सेवनटीन का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर बी सही उत्तर होगा। कैसे? ग्राम्य जो सबसे पहले 1940 में है, स्वर्ण किरण उन्नीस सौ सैंतालीस में और उत्तरा ये 1949 में है और शिल्पी सबसे लास्ट में है उन्नीस सौ बावन। क्लियर है। अगला है देखिए प्रश्न संख्या 18, निम्नलिखित कविताओं का कालक्रम अनुसार सही क्रम क्या है? तो अधिकतर जो प्रश्न पूछे गए थे देखिए कालक्रम अनुसार ही प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। प्रश्न संख्या 18 का जो सही उत्तर होगा देखिए ये प्रिय प्रवास सबसे पहले होगा, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा क्योंकि प्रिय प्रवास 1914 में रची गई रचना है। ठीक है, और उसके बाद पद्य प्रसून और चुभते चौपदे उन्नीस सौ पच्चीस के आसपास और वैदेही वनवास उन्नीस सौ चालीस इकतालीस के आसपास की रचना है। ठीक है, तो ए इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 19 से देखिए, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों का सही क्रम कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, गोदान सबसे पहले आ जाएगा, फिर बाणभट्ट की आत्मकथा 1946 का है, झूठा सच उन्नीस सौ अट्ठावन और तमस है आपका उन्नीस सौ तिहत्तर के आसपास। ठीक है, तो ये सब का सब का क्रम इस तरीके से ही होगा। गोदान सबसे पहले था ना 1936 में, तो इसका बी सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 20 है देखिए, भगवती चरण वर्मा के उपन्यासों का प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से सही क्रम पूछा गया था। तो देखिए भगवती चरण वर्मा के जो उपन्यास हैं, तो सबसे पहले इनका जो उपन्यास है चित्रलेखा, फिर आखिरी दांव आएगा, भूले बिसरे चित्र आएगा और सभी नचावत राम गोसाई से सबसे लास्ट में आएगा। विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या 21 है देखिए, ये कहते हैं कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित उपन्यासों के सही क्रम को चुनिए। एक बार फिर से इन्होंने उपन्यासों का ही क्रम रखा है। 21 में देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, सबसे पहले परख आएगा, फिर कर्मभूमि, फिर झूठा सच, अपना अपने अजनबी सबसे लास्ट में आएगा, अज्ञेय का जो है। क्लियर है, तो ये इनका बिल्कुल एग्जैक्ट क्रम है। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न संख्या 22, प्रकाशन वर्ष के अनुसार प्रेमचंद की कहानियों को रखना है। एक बार फिर से प्रकाशन वर्ष वाला ही प्रश्न है, तो इस वाले प्रश्न में भी थोड़ा सा ऊपर नीचे है एक तरीके से। देखिए सबसे पहले वैसे सवा सेर गेहूं की बात करें तो सवा सेर गेहूं उन्नीस सौ ये चौबीस का है, ठीक है। कफन आपका छत्तीस को है और पूस की रात उन्नीस सौ तीस का है, ठीक है। फिर क्रिकेट मैच उसके बाद है, तो ये एग्जैक्ट मालूम नहीं है कि ये कब की रचना है इनकी। तो इसके आधार पर अगर बात करें, अगर क्रिकेट मैच हम पहले रख देते हैं तो बाकी सारा का सारा क्रम ये इस तरीके से आ, माना जा सकता है, ठीक है। ट्वेंटी टू का देखिए तो उस हिसाब से ये वाला सही बैठ रहा है। लेकिन अगर हम सवा सेर गेहूँ को ऊपर देखते हैं ए विकल्प में, तो सवा सेर गेहूँ तो सबसे पहले है, पूस की रात भी उन्नीस सौ तीस उन्नीस सौ तीस में, ठीक है, चौबीस के बाद तीस है, और कफन उन्नीस सौ छत्तीस है। लेकिन क्रिकेट मैच जो है वो यहाँ पर ठीक नहीं बैठ रही है, क्योंकि जो कफन है वो इनकी आखिरी कहानी मानी जाती है। तो इस हिसाब से डी वाला जो विकल्प है वो ज़्यादा सही बैठ रहा है, तो ये होना चाहिए था। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से भीष्म साहनी के नाटकों का सही क्रम क्या है? तो भीष्म साहनी के जो नाटकों का सही क्रम है देखिए वो ये है विकल्प नंबर बी। और इनके नाटकों के याद रखने का हमने एक ट्रिक भी बताई थी, आप चाहें तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जो भीष्म साहनी के ऊपर हमने इनके उपन्यास से रिलेटेड एक चैप्टर पूरा का पूरा तैयार किया हुआ है वहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये पूछा है कि इनके नाटकों का क्रम हानुश, माधवी, मुआवजे और आलमगीर, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, जयशंकर प्रसाद की नाट्य रचनाओं का कालक्रम अनुसार सही क्रम क्या है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर डी, प्रायश्चित, अजातशत्रु, कामना और स्कंदगुप्त, ये इनका सही क्रम है। प्रश्न संख्या 25 है देखिए, निम्नांकित दलित लेखकों की आत्मकथाओं का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम क्या है? तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जूठन आएगा उन्नीस सौ संतानवे में, फिर तिरस्कृत ये दो हज़ार दो की रचना है, हादसे रमणिका गुप्ता का दो हज़ार पाँच में और मुर्दैया दो हज़ार दस में, ठीक है, तुलसीराम की आत्मकथा है ये, क्लियर है। अगला है देखिए छब्बीसवां प्रश्न, प्रकाशन वर्ष के अनुसार दलित आत्मकथाओं का सही अनुक्रम क्या है? तो एक बार फिर से अनुक्रम ही ज़्यादातर पूछे हैं इन्होंने, तो दलित आत्मकथाएं दूसरा प्रश्न दलित आत्मकथा से ही पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए ये वाला प्रश्न एक तरीके से गलत ही है, क्योंकि जो जूठन है देखिए ये उन्नीस सौ संतानवे में है और मेरी पत्नी और भेड़िए ये रचना दो हज़ार नौ में है और झोंपड़ी से जो राजभवन तक है देखिए ये दो हज़ार दो की रचना है। तो इस हिसाब से देखिए यहाँ पर जूठन तो सबसे पहले ही आ जाना चाहिए था, बाकी इन्होंने पूरा का पूरा क्या है प्रश्न ही गलत दिया हुआ एक तरीके से। तो मेरे अनुसार ये प्रश्न गलत होना चाहिए। आपको क्या लगता है दोस्तों, आप भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आलोचक का जन्म क्रम के अनुसार सही क्रम क्या है? तो प्रश्न संख्या सत्ताईस है देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर डी। सबसे पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी आ जाएंगे। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जो जन्म वर्ष है देखिए ये कब है, अठारह सौ चौरासी है। डॉक्टर नगेंद्र ये उन्नीस सौ पंद्रह और नामवर सिंह उन्नीस सौ छब्बीस।
ठीक है, और मैनेजर पांडे सबसे लास्ट में 1941 के आसपास। क्लियर है? तो डी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित कविताओं का सही अनुक्रम कौन सा है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा आपका सबसे पहले प्रिय प्रवास 1914 की है ये, फिर राम की शक्ति पूजा, और उसके बाद आपका गीत फरोश, और आखिर में असाध्य वीणा। ये या ये, इन दोनों में से एक क्रम हो सकता है। एग्जैक्ट यहाँ से पता चलेगा कि जो असाध्य वीणा है इसकी इसका जो प्रकाशन है वो कब हुआ है या इसको कब लिखा गया है। आपका जो गीत फरोश है देखिए ये 1953 में है। ठीक है, तो इस हिसाब से इसका सी या डी में से एक उत्तर होना चाहिए। अगला प्रश्न है देखिए, प्रश्न संख्या उनतीस, निम्नलिखित ग्रंथों का कालक्रम अनुसार सही अनुक्रम क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए 29 का, ये होगा विकल्प नंबर बी, रस मीमांसा सबसे पहले आ जाएगा। ये किसका है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। फिर आलोचना के मान शिवदान सिंह चौहान का, नई कविता नंददुलारे वाजपेयी, नई कविता और अस्तित्ववाद ये किसका है? ये आपका जो मार्क्सवादी आलोचक कौन है? रामविलास शर्मा उनका। ठीक है, तो ये इनका सही क्रम है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, देखिए प्रकाशन वर्ष के अनुसार, अच्छा निम्नलिखित में से आई ए रिचर्ड्स के ग्रंथों का सही क्रम बताना है आपने। ठीक है, आई ए रिचर्ड्स का, तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा सबसे पहले आएगा इसमें दी फाउंडेशन ऑफ एस्थेटिक्स, ये पहली इनकी रचना 1922 में लिखी थी। ठीक है, फिर साइंस एंड पोइट्री 1926, प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म 1929 and the philosophy of rhetoric ये 1933 या 37 के आसपास की है, मतलब ये लास्ट में ही आएगी। तो विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। क्लियर है? तो अब स्थापना और तर्क वाले प्रश्न है, इनको हम छोड़ देते हैं। इसके बाद हम आगे के जो प्रश्न हैं देखिए प्रश्न संख्या इकतालीस, यहाँ से देखते हैं, कोरियाई लिपि किस लिपि से विकसित हुई है? तो ये हुई है ब्राह्मी लिपि से, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर था। इनमें से कौन बिहारी उपवर्ग की बोली नहीं है? तो बिहारी उपवर्ग की जो बोली नहीं है देखिए है अवधी। अवधी किसके अंतर्गत आती है? आती है आपका पूर्वी हिंदी के अंतर्गत। ठीक है, प्रश्न संख्या 43 है देखिए, निम्नलिखित में कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी की नहीं है? तो ये है बघेली, तो ये भी पूर्वी हिंदी में ही आती है, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी, है ना। तो इसका डी सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या चवालीस है देखिए, सर्वप्रथम हिंदी सर्वप्रथम हिंद की देशी भाषा के लिए हिंदवी शब्द का प्रयोग किसने किया? तो ये किया था अमीर खुसरो जी ने। ठीक है, तो इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? तूती हिंद कहा जाता है। सूर के भ्रमर गीत में निम्नलिखित में से क्या नहीं है? तो इसमें रहस्य अनुभूति, हालांकि मैं श्योर नहीं हूँ, आपको क्या लगता है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। मेरे अनुसार इसमें जो है रहस्यानुभूति होना चाहिए। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता चैतन्य संप्रदाय में नहीं है? तो इस वाले प्रश्न का उत्तर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं।
प्रश्न संख्या फोर्टी एट, फोर्टी सेवन है, देखिए निम्नलिखित में से कौन ख्वाजा बंदे नवाज गेसुदराज का दखनी में लिखा ग्रंथ नहीं है? तो इसमें इरशादनामा होगा, ठीक है, बाकी इन्होंने लिखे हैं, ठीक है। भूषण के को कवि भूषण की उपाधि किसने दी थी? तो ये चित्रकूट नरेश थे, देखिए सोलंकी, है ना, उन्होंने ये दी थी, चित्रकूट के जो राजा थे, है ना, उन्होंने इनको उपाधि दी थी कवि भूषण की। विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, नागरी प्रचारणी पत्रिका का प्रकाशन कब शुरू हुआ? तो ये हुआ था आपका अठारह सौ संतानवे या छियानवे में, ठीक है। तो यहाँ पर विकल्प में कहीं भी नहीं दिया है, यहाँ पर अठारह सौ पैंसठ छियासठ दिया है, तो इसके अनुसार ये प्रश्न भी गलत है। प्रश्न संख्या पचास है, प्रयोगवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो देखिए प्रयोगवाद शब्द का जो पहला प्रयोग किया था ये किया था नंद दुलारे वाजपेयी जी ने, ये इसका सही उत्तर होगा। हालांकि प्रयोगवाद का प्रवर्तक किसको कहा जाता है, ये अज्ञेय को माना जाता है। क्लियर है? तो फिलहाल ये पचास प्रश्न है, आगे के एक दो प्रश्न और देख लेते हैं। भूल गलती क्या पहनकर बैठी है, तो ये है आपका जिरह बख्तर या फिर कवच भी उसमें बोल सकते हैं, हालांकि कविता में आपको मिलेगा जिरह बख्तर पहनकर, ठीक है। इनमें देखिए इनमें से कौन रात का रिपोर्टर उपन्यास के रचयिता हैं? तो रात का रिपोर्टर ये है आपका निर्मल वर्मा, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना चाहिए, ठीक है। प्रश्न संख्या उसके बाद है देखिए तिरेपन, राग दरबारी उपन्यास के केंद्र में कौन सा गांव है? तो ये आपका शिवपालगंज, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा, ठीक है। तो ये थे फिलहाल पहले के पचास प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में मुझसे कुछ गलती हो गई हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आगे के जो कुछ प्रश्न जो बच गए हैं उनको हम अगले भाग में डिस्कस करेंगे। फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, आप बने रहिए Hindi Sahitya warta चैनल के साथ। जल्द मुलाकात होगी नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।